Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. आज हम शुरू करने जा रहे हैं न्यू Chapter Regression analysis। आज के वीडियो में हम करेंगे meaning of regression analysis, types of regression analysis and graphic method of regression analysis. इसके जो बाकी मेथड है हम नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, रिग्रेशन शुरू करने से पहले हम लोग देखेंगे कि कॉरिलेशन क्या होता है। कॉरिलेशन दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन शो करता है। It shows the relation, extent and degree of relationship between two variables. ठीक है, तो कॉरिलेशन जो है रिलेशन शो करता है। और रिग्रेशन क्या है? रिग्रेशन एक स्टैटिस्टिकल टेक्निक है जो कि अननोन वैल्यू को एस्टिमेट करने के लिए यूज की जाती है। ठीक है, अननोन वैल्यू किसकी? डिपेंडेंट वेरिएबल की। किससे पता चलेगी? इंडिपेंडेंट वेरिएबल से। ठीक है, एक इन, इंडिपेंडेंट वेरिएबल से डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू हम लोग जान सकते हैं, प्रेडिक्ट कर सकते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? Regression analysis कहते हैं। ये किसने शुरू किया? ये फ्रांसिस गैल्टन ने शुरू किया। कब इंट्रोड्यूस किया? 1877 में इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, अब अगर हमें किसी, जैसे हम प्राइस और डिमांड को लेते हैं, ठीक है, प्राइस और डिमांड का आपस में रिलेशन है। ठीक है, तो जो कॉरिलेशन है वो ये बताता है कि दोनों का रिलेशन कितना है। ठीक है, और रिग्रेशन ये बताता है कि अगर हमें एक वैल्यू दी हुई है x की तो हम y की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, जैसे हमें y, we are to find the value of y, तो यहाँ पे y क्या हो गया? डिपेंडेंट। Y किस पे डिपेंड कर रहा है? x के। X क्या हो गया? Independent variable. अगर हमें x की वैल्यू पता होगी then we can know the value of y। तो ये एक वेरिएबल के होते हुए दूसरे की वैल्यू को फाइंड करना कौन बताता है? Regression analysis बताता है। हाँ जी, अब है कि Regression analysis की क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन में सबसे पहले हम करेंगे लीनियर रिग्रेशन। लीनियर रिग्रेशन क्या है? When dependent variable moves in fixed proportion of the unit moment of the independent variable. जिस मतलब कि जिस रेशो में इंडिपेंडेंट वेरिएबल मूव कर रहा है उसी रेशो में जब डिपेंडेंट वेरिएबल मूव करता है तो दोनों जो है, दोनों का रिलेशन एक लाइन में शो होता है, तो उसे हम लीनियर रिग्रेशन कहते हैं। पॉइंट क्लियर है? जब दोनों एक ही रेशो में मूव करते हैं तो उनका रिलेशन एक स्ट्रेट लाइन में शो किया जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? उसे लीनियर रिग्रेशन कहा जाता है।
नॉन लीनियर रिग्रेशन, जब दो वेरिएबल्स एक ही प्रपोर्शन में या कांस्टेंट प्रपोर्शन में चेंज नहीं होते, does not change by constant absolute amount, then it is known as non linear regression. दोनों एक ही लाइन में एक ही प्रपोर्शन में मूव नहीं कर रहे हैं, तो ये लाइन में नहीं आ रहा, तो इसे क्या कहते हैं? Non linear regression. Clear है? Then आ गया सिंपल रिग्रेशन। जब हमें सिर्फ दो ही वेरिएबल्स दिए हों, जैसे x variable दिया हुआ है, y variable दिया हुआ है, हमने इन दोनों के वेरिएबल्स की वैल्यू को एनालिसिस करना है, तो उसे क्या कहते हैं? Simple regression. जैसे हमें x की वैल्यू दी, हमने y की फाइंड करनी है, y की दी है, we are to calculate the value of x, तो इन दोनों की ही वैल्यूज़ को एस्टिमेट करना है, तो उसे क्या कहते हैं? Simple regression. अब आ गया पार्शियल रिग्रेशन। जब हमें दो या दो से ज़्यादा वैल्यूज़ दी होती हैं, but we are to study only two items at a time, two variables at a time, that is known as partial regression. हमें जो वेरिएबल्स दिए हैं वो तो दो से ज़्यादा दिए हुए हैं, पर एट ए टाइम हम सिर्फ दो को स्टडी कर रहे हैं। चाहे आप एक्स वाई को स्टडी कर रहे हो, चाहे वाई जेड को स्टडी कर रहे हो, चाहे इसमें से एक्स जेड को, किन्हीं दो को आप स्टडी करते हो, तो उसे पार्शियल रिग्रेशन कहा जाता है। ठीक है जी। Then आ गया मल्टीपल रिग्रेशन। मल्टीपल रिग्रेशन होता है कि जैसे हमें दो से ज़्यादा वेरिएबल्स दिए होते हैं, ठीक है, हम लोग उन सबको एट ए टाइम एनालिसिस करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? Multiple regression. When more than two variables are studied, their relationship are simultaneously work out. इसमें क्या था, तीन में से हम किन्हीं दो को स्टडी कर रहे थे, इसमें जो तीन वेरिएबल्स दिए हम लोग तीनों को ही स्टडी कर रहे हैं। हमें प्राइस भी दिया हुआ है, हमें डिमांड भी दी हुई है, हमें सप्लाई भी दी हुई है, हम तीनों को एट ए टाइम स्टडी कर रहे हैं, तो उसे क्या कहते हैं? मल्टीपल रिग्रेशन। ठीक है, तो ये थी क्लासिफिकेशन ऑफ रिग्रेशन। हाँ जी, सबसे पहले हम लोग कर रहे हैं free hand curve method. Free hand curve method में इसको ग्राफिक मेथड भी बोलते हैं। ठीक है, तो जैसा कि मैंने शुरू में बता दिया आपको कि रिग्रेशन का मतलब है कि हमें एक वेरिएबल की वैल्यू दी होगी, हमने दूसरे वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करनी है। तो जहाँ पे हमें x और y की वैल्यू दी हुई है, ठीक है, ये x की वैल्यूज़ आ गई और ये आ गई y की वैल्यूज़। यहाँ पे हम x axis लेंगे और यहाँ y axis लेंगे। ठीक है, तो पहले हमने x को प्लॉट किया, ये 10, 20, 30, 60 तक लिया, ये भी हमने 60 तक लिया है। जब हमें x 10 दिया है, x हमें कितना दिया है, 10 दिया है, तो y की वैल्यू है 20।
ठीक है जी, जब हमें x 16 दिए, यहाँ आ गया 16, और y हमें कितना दिया, 12 दिए। ठीक है जी, देन थर्ड हमें दिया x 24 है और y 32 है, तो 24 और 32 ये आ गया। ठीक है, देन x हमें 36 दिया और y हमें 40 दिया। ठीक है, देन हमें x दिया 48 और y दिया 55। ठीक है, तो इस तरह से हम इनकी वैल्यूज़ को आपस में मिला देंगे। ठीक है, अब इससे तो हमें कुछ भी मतलब कि पता नहीं चल रहा, तो फ्री हैंड कर्व का मतलब है कि हम लोग क्या करेंगे, इसमें से एक ऐसे स्ट्रेट लाइन, ठीक है, जो, अ, ऐसे जैसे हमने टाइम सीरीज में किया था, इस तरह से हम स्ट्रेट लाइन जो इस पूरे कर्व को कवर कर रही है, ठीक है, हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने के बाद, ठीक है, ये हो गया हमारा फ्री हैंड कर्व। आप इसको स्केल से बना सकते हो। ठीक है, अब मान लो हमने जो मेन, अ, क्वेश्चन है हमारा कि हमने 60 की वैल्यू व्हेन एक्स इज 60, ठीक है, हमने वैल्यू फाइंड करनी है व्हेन एक्स इज 60, तो हम इससे फाइंड कर सकते हैं कि अगर x 60 है, ठीक है, तो y क्या होगा, तो y जो है वो अबव 70, नियर अबाउट 72 होगा। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, वैल्यूज़ को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। पॉइंट क्लियर है। फ्री हैंड कर्व हमें बताएगा कि अगर x 60 है तो y कितना होगा, दैट विल बी 72। तो अगर y 60 है तो x क्या होगा, वो भी हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इनकी वैल्यूज़ कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है जी, क्लियर है। तो ये था हमारा फ्री हैंड कर्व मेथड। हाँ जी, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका जो लीस्ट स्क्वायर मेथड है वो यूज़ करेंगे। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू, हमेशा खुश रहिए।